आज हम जानेंगे स्थानांग सूत्र आगम के अनुसार भूकंप के मूल कारणों के बारे में। तो तीन कारणों से देश रूप में पृथ्वी अर्थात पृथ्वी का कोई एक भाग कंपित होता है। प्रथम कारण है जिस समय भूमि पर कोई प्रधान पुद्गल गिरता है, उसके गिरने से पृथ्वी का कोई भाग कांप उठता है। दूसरा कारण है कोई महर्धिक ऐश्वर्य संपन्न व्यंतर देव विशेष जिस समय रत्न प्रभा पृथ्वी पर दर्प से बार बार ऊपर नीचे गमन करता है, तब पृथ्वी का कोई भाग कांपने लगता है। तीसरा कारण है जब नाग कुमार और सुपर्ण कुमार देवों का परस्पर युद्ध होता है, तब भी एक देशीय भूकंप होता है। इन तीन कारणों से एक देशीय भूमि का कंपन होता है। तीन कारणों से संपूर्ण पृथ्वी चलायमान होती है। जैसे इस रत्न प्रभा पृथ्वी के नीचे जिस समय घनवात व्याकुल होता है और उससे घनोदधि कंपित होता है, उससे उससे संपूर्ण पृथ्वी प्रकंपित हो जाती है। जिस समय कोई महर्धिक या महेश या महासुख वाला कोई देव तथारूप साधु अथवा श्रावक को अपनी रिद्धि, द्युति, यश, बल, वीर्य, पुरुषकार, पराक्रम दिखाता है, उस समय संपूर्ण पृथ्वी कंपित होती है। या जब देव और असुरों का आपस में युद्ध होता है, तब भी संपूर्ण पृथ्वी चलायमान होती है। तो इन मूल कारणों से भूचाल हुआ करता है। अर्थात भूकंप के दो रूप हैं, आंशिक भूकंप और सार्वदेशिक भूकंप। जिस प्रकार शरीर के नेत्र, भुजा आदि अंगों का स्फुरन होता है, उसी प्रकार किसी सीमित भूभाग का भी प्रकंप होता है। इस प्रकंप को आंशिक भूकंप कहा गया है। और जिस प्रकार शीत, भय आदि के कारण सारा शरीर एक साथ प्रकंपित हो जाता है, उसी प्रकार समस्त भूमंडल का एक साथ प्रकंपन सार्वदेशिक भूकंप कहा गया है। वर्तमान विज्ञान प्रदेश विशेष के भूकंप का कारण पृथ्वी के भाग भाग विशेष का अंतःस्खलन मानता है और इस स्खलन के कई कारण स्वीकार किए गए हैं। ज्वालामुखी द्वारा पार्थिव चट्टानों का पिघलना, विशेष जल प्रवेश के कारण अंतः भूभागों का विगलन और एटम बम आदि के कारण तीव्र शक्ति द्वारा प्रकंपन आदि। आगमकार भी यही कारण प्रस्तुत करते हुए कहते हैं कि जब सशक्त पार्थिव पुद्गल घात प्रतिघात के रूप में इस पृथ्वी से टकराते हैं, तब पृथ्वी के किसी भाग विशेष में प्रकंप होता है, उसे ही आंशिक भूकंप कहते हैं।
जिसका अर्थ है अनंत शक्तिमान पुद्गल या टूटती और पिघलती चट्टानें और आर्द्रता के कारण गलते मृत मृत पिंड। इसी प्रकार के परमाणु पुद्गल पिंड ही तो है जिनके गिरने और टकराने आदि से भौतिक शास्त्र भूकंप का आना स्वीकार करते हैं। इस प्रकार आज से 2000 वर्ष पूर्व भौतिक सत्य को जैन आगमों ने ही व्यक्त किया है। इसके अतिरिक्त भूकंप का आदि दैविक कारण भी होता है। आज का विज्ञान चाहे इसे स्वीकार न करे, किंतु सामाजिक जीवन में आदि दैविक घटनाएं प्राय घटित होती रहती है। पत्थरों की वर्षा, अनाज का बरसना और घरों की खाटों का उलटना आदि अनेक कारण दैवी घटनाओं के कारणों का मूल आज तक भौतिक विज्ञान नहीं जान पाया है और ना ही सोच पाया है। शास्त्रकार कहते हैं कि जब सशक्त महोरग देव आदि अपना प्रभाव प्रकट करते हैं तो कभी-कभी पृथ्वी में कंपन हो जाता है। भूकंप का ये आदि दैविक कारण भी स्वीकार करना पड़ता है। आदि दैविक का एक दूसरा रूप भी प्रदर्शित होता है। नाग और सुपर्ण आदि भवनपति देवों का परस्पर युद्ध होने पर उनके पद चापों से पृथ्वी का प्रदेश विशेष कंपित हो उठता है। नाग कुमार, सुपर्ण कुमार आदि भवनपति देवता भौतिक उत्पात उत्पातकारिणी शक्तियों के ही प्रतिरूप है। भौतिक शक्तियों के टकराव पर पृथ्वी का प्रकंपन स्वाभाविक ही है। संपूर्ण पृथ्वी भी कभी कभी कांप उठती है। आधुनिक वैज्ञानिकों का मत है कि ऐसा प्राय चार पाँच हजार वर्ष बाद हो जाया करता है। इसे वैज्ञानिक भाषा में खंड प्रलय कहा जाता है। खंड प्रलय का प्रमुख रूप भूकंप को ही माना गया है, परंतु ये भूकंप क्यों होता है इसका कोई स्पष्ट और निश्चित कारण नहीं बताया गया है। शास्त्रकार कहते हैं कि पृथ्वी के बाह्य मंडल में घनवात नामक वायु का वलय है। जब इस घनवात में किसी भी प्रकार का भौतिक विकार उत्पन्न होता है तो उसमें हलचल पैदा हो जाती है। उस हलचल से पृथ्वी के बाह्य मंडल का घनोदधि यानी वाष्पाकार जलीय भाग जो पृथ्वी के बाह्य मंडल में विद्यमान रहता है, वो विकृत होकर कांपने लगता है। वो कंप इतना तीव्र होता है कि उससे समस्त भूमंडल कंपित हो उठता है। ये समस्त पृथ्वी के कंपन का भौतिक कारण है।
bhukamp के आदि दैविक कारणों पर प्रकाश डालते हुए शास्त्रकार कहते हैं कि जब कोई महान शक्तिशाली देव किसी तपस्वी महापुरुष के तप प्रभाव से प्रभावित होकर अपना तेज और पराक्रम आदि प्रदर्शित करता है तो उसके पराक्रम से समस्त भूमंडल कंपित हो जाता है। दैवी शक्तियों और आसुरी शक्तियों के पारस्परिक संघर्ष से भी भूमंडल का कंपित हो जाना शास्त्रकार स्वीकार करते हैं। यद्यपि आज का तथाकथित शिक्षित समाज आदि दैविक कारणों को स्वीकृति देने में आनाकानी करता है, किंतु समय समय पर मानव जाति दैवी शक्तियों के समक्ष घुटने टेकती रही है, ये एक ऐतिहासिक सत्य है। तो ये थे bhukamp के मूल कारण। अभी वर्तमान में जिस देश में bhukamp आया उस देश का नाम क्या है, कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।